अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए लाई हूँ मुहर्रम में बनने वाले chonge. गेहूं का आटा और गुड़ से बनने वाले chonge बहुत हेल्दी और tasty होते हैं और आप उतनी ही आसानी से इस chonge की रेसिपी को बना सकते हो। चलिए chonge बनाना शुरू करते हैं। chonge बनाने के लिए पहले हम chonge की एक चाशनी बना लेंगे। एक कप गुड़ में मैंने आधा कप पानी डालकर एक पैन में लो मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से गुड़ को पिघला लिया है। अब हम एक टीस्पून घी, आधा टीस्पून इलायची पाउडर डालेंगे। गुड़ की हम एक तार दो तार की चाशनी नहीं बनाएंगे, सिर्फ पानी सारा खुश्क हो जाए, गुड़ का एक चिपचिप का घोल बन जाए, उतना काफ़ी है। चाशनी में घी या बटर को डाल लेने से चाशनी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। चाशनी हमारी पक गई है। फ्लेम को ऑफ करके हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे। chonge की और एक फिलिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार टीस्पून रोस्टेड चना दाल को लिया है। मिक्सर जार में डालकर हम आधा टीस्पून सौंफ, दो इलायची को डालकर फाइन पाउडर में पीस लेंगे। उसी जार में अब हम कसे हुए गुड़ को डालकर कुछ देर के लिए घुमा लेंगे। और अब हम एक बोल में उस मिक्सचर को डालकर दो टीस्पून कसे हुए नारियल, दो टीस्पून रोस्टेड खसखस को डालेंगे। अब हमारी दोनों तरीके से फिलिंग तैयार हुई है। chonge बनाने के लिए अब हम यहाँ पर नॉर्मल वाला जो हम चपाती बनाने के लिए गूंथते हैं वही आटे को वैसे ही गूंद लेंगे। एक मीडियम साइज के पेड़े को लेकर हम एक छोटी रोटी बेल लेंगे। रोटी को हम अंदर से तेल लगा लेंगे, आप चाहे तो घी भी लगा सकते हो। इस तरह से हम फोल्ड करके एक पेड़ा बना लेंगे। यहाँ पर मैंने एक चोंगदान को लिया हुआ है, उस पर हम तेल को ग्रीस करके हल्के हाथ से जो डिज़ाइन है चोंगदान पर, वो डिज़ाइन हमारी रोटी पर अच्छे से प्रेस होना चाहिए, उस तरह से हम बेल लेंगे। एक तवे पर डालकर हम अलट पलट कर किनारों को दबाते हुए अच्छी तरह से सेक लेंगे। अब हम chonge की फिलिंग कर लेंगे। ऊपर से थोड़ा थोड़ा घी लगा लेंगे। एक chonge पर हम जो हमने गुड़ का सूखा मेवा बना लिया था उसे हम भर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर ज़्यादा भी भर सकते हैं, थोड़ा कम मेवा भी डाल सकते हैं। दूसरे chonge पर हमने जो चाशनी बनाया हुआ था, चाशनी को हम अच्छी तरह से chonge पर लगा लेंगे। इस तरह से कसा हुआ सूखा नारियल और भुनी हुई खसखस को हम chonge पर डाल लेंगे। दो तरीके से हमने यहाँ पर chonge बना लिए हैं। अब तीसरा वाला तरीका भी देख लेंगे। आपके पास चोंगदान नहीं है, उस चोंगदान पर आप चोंगा नहीं बनाना चाहते हैं तो एक नॉर्मल वाला पेड़ा ले लेंगे। एक मीडियम साइज की मोटी, ज़्यादा पतली नहीं, रोटी बेलकर तवे पर अलट पलट कर सेक लेंगे। एक साइड से रोटी को हम अच्छी तरह से सेक लेंगे, एक साइड से हम रोटी को हल्का सा कच्चा रखेंगे। थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और रोटी को हम निकाल लेंगे।
रोटी पर हम इस तरह से उंगलियों की मदद से डिज़ाइन बनाते जाएंगे। रोटी को गर्म रहते ही इस तरह से डिज़ाइन बना लेना है। आप चाहे तो यहाँ पर चुम्मट की मदद से भी इस तरह से डिज़ाइन बना सकते हो। इस तरीके से बनने वाले आटे और गुड़ के चोंगों को आप मुहर्रम में बनाएं या दूसरे दिनों में अपने बच्चों को आप बनाकर खिला सकते हो। आपको बच्चों को chonge बहुत पसंद आएंगे। chonge पर मैंने डिज़ाइन बना लिया है। अब हम घी और गुड़ chonge पर लगा लेंगे और कसा हुआ सूखा नारियल और खसखस को डालकर हम chonge को फिल कर लेंगे। लीजिए, हमारे बढ़िया से आटे के chonge बनकर तैयार हैं। मैं उम्मीद करती हूँ आज की मेरी रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।